भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच विश्व कप फाइनल को लेकर झारखंड राज्य के एकमात्र सिद्धपीठ रजरप्पा मंदिर में पुजारियों के द्वारा पूजा अर्चना की गई। इस प्राचीन मंदिर में विशेष हवन किया गया और मां छिन्नमस्तिका से टीम इंडिया की जीत की दुआ मांगी गई। यहाँ पूजा पूरे विधि विधान के साथ रजरप्पा मंदिर के न्याय समिति के पुजारियों के द्वारा की गई और इसके साथ ही विशेष हवन कुंड में हवन किया गया। रजरप्पा मंदिर के न्याय समिति के पुजारी लोकेश पंडित ने बताया कि पूरे पंडा समाज की तरफ से इस देवी मंदिर में पूरे विधि विधान और कर्मकांड के साथ हवन कुंड में आहुति डाली गई ताकि चौथी बार विश्व कप के फाइनल में पहुंची भारतीय क्रिकेट टीम विश्व विजेता बने।
आज हम लोगों ने विश्व कप विजय की कामना के लिए पूरे पंडा समाज की ओर से भगवती के समक्ष एक हवन का कार्यक्रम रखा और माँ से आशीर्वाद मांगा कि हमारा देश विजय हो।
आपको बता दें, मां छिन्नमस्ता का मंदिर रामगढ़ के रजरप्पा के पास स्थित है। यह एक सिद्ध पीठ है जो भैरवी, भेड़ा और दामोदर नदी के संगम पर मौजूद है। यहाँ मां के दरबार में देश से ही नहीं विदेश से लोग आते हैं और उनकी आराधना की जाती है। इस पौराणिक मंदिर से जुड़ी कई किंवदंतियां जुड़ी हुई है। यहाँ आस्था का अटूट धरोहर समेटे हुए है। पूजा पाठ के लिए सालों भर यहाँ मां के भक्तों की भीड़ लगी रहती है। चैत्र और शरदीय नवरात्र में तो यहाँ खास आयोजन होता है। अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच फाइनल मुकाबले को लेकर मां की विशेष पूजा की गई ताकि भारतीय क्रिकेट टीम तीसरी बार वर्ल्ड कप की ट्रॉफी जीत कर लाए।